वेलकम टू माई यूटूब चैनल पीजनस इंफॉर्मेशन दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कभूतरों की ब्रीडिंग के उपर क्योंकि भाई बहुत सी छत्तों पर देखा जाता है कि कभूतरों ने अंडे रखे या तो उनके अंडे खराब हो गए या फि च्छी कुछ भाई हो के यहां तो बड़े होकर भी मर जाते हैं तो फिर भाई मैं बताओंगा अपने डिटिफ के आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्योंकि भाई इस टाइम आप जो देख रहे हो दाना खा रहे हैं या फिर आप कह सकते हो मेरी सच्छ पर लगवग 50% मेरे घर के ही बच्चे हैं जो बड़े हो चुके हैं और जिन्होंने अंडे बच्चे करवाई हुए हैं और बच्चे वो निकाल रहे हैं तो भाई मैं आपको बताऊंगा मैं कैसे सक्सेसपुल ब्रीडिंग कर वाता हूं यह अभी फिलाल के बच्चे निकले हुए हैं और जो है यह रहा चीना है जो गोटकरा वाई इस पठ्धे ने अंडे रखवाई हुए है और यह रहा बच्चा यह अभी फिलाल का निकला हुआ है जीरोकली का बच्चा अब लोग यह है सब लोग क्योंकि हर दाने में अलग होती है हर दानेका निय्टिरिशन उता है आध़ सबस्र होती है ऐसे पूर्थी नहीं हो सकती सबीगद एक पूरत्ती को दियगा को अलग घ्लाना पड़ता है सब्सक्राइग झाहिए तो उसमें आप क्या कर सकते हैं अगर आप लोग मिक्स करकर दाना नहीं खिला सकते हो ज्यादा तो फिर आप 2-3 दाने तो मिक्स करी सकते हो वह आपको करने पड़ेंगे क्योंकि केवल एक दाने से बाइब कर पूर्टी नहीं होती है होगा क्या जो अंडे होंगे उनके फ़र्टाइल होना बंद हो जाएगा और एक अंड़ा ठीक好啦 फिर अंडे जुक yearn वम्हाएं हुए कर लिफाटे आपने देखा होता क्या है हमें क्या करना यह जो हमारे को औरका क्ली ने आप लोग प्रक्रोbnी है कर लिती हो अटने लग आप अच्छे से खिला सकते हो अगर आप भीड खती करोगे अपनी इस पर कभी तो नहीं अच्छे से ऑनकी देख वाल कर पाऊगे विट फिर मेरी बात मानों तो तो जितने कभी अच्छे से ख्याल रखो अच्छे कहते हैं की लोग चाहिए तो अगर आप लोग ब्रीडिंग करवा सकते हो लेकिन आपको तरीका आना चाहिए भाई ब्रीडिंग करवारे और फिर बात आती है सर्दीओं में आप लोहिख के बरतन में पानी पिलाते हो चाहें लोहिख के बरतन में पानी पिलाते हो है आपने देखा हुआ ठंडा हो जाता है ठोड़ी में तो वूस टारीं हमें पानी बदलना होता है क्यांकि भूस ज्यादा हो जन्डा होता है ऊठाएं को फिर भाई बोड़ानाow turs कैसे करवाएंगे तो फिर भाई बरसात में ध्यान रखना पड़ता है कि जो हमारे कभूतर का लॉफ्ट है वो गंदा नहीं हो क्योंकि अगर वो गंदा हो जाएगा और उसमें पानी जाएगा तो भाई वो फूल जाएगी और फिर उसमें से बहुत ज्यादा बीमारिया बने क्योंकि वो पुरानी बीट होती है इसलिए बरसात में हमें साफ रखना चाहिए अपना लॉफ्ट और कोशिश करने चाहिए कि लॉफ्ट के अंजर पानी ना जाए क्योंकि आपको पहले बता चुका हूं कभूतर उतने पालो भाई जितने कभूतरों का आप ख्याल रख सक इसमें बैक्टिरिया बन जाएंगे और कवूतरों में नई नहीं तरह की बीमाईयां बनेंगे इसलिए कवूतर की पानी के बरतन होता है वो हर हफते के अंदर कम से कम दूलना चाहिए रोज दूलने की भाई नहीं क्याया हूं मैं आपके बद एक हफते में दूल दोगे